नमस्कार, मैं माधवी और आप देख रहे हैं livelagatar. एक बार फिर मैं हाजिर हूं बॉलीवुड की खबरों के साथ। कॉमेडियन kapil sharma के शो में pinky bua का किरदार निभाकर लोगों के चेहरों पर हंसी लाने वाली upasana singh आज अपना 47वां जन्मदिन मना रही है। upasana का जन्म होशियारपुर में हुआ था। comedy से सभी को गुदगुदाने को मजबूर कर देने वाली upasana singh ने अपने करियर की शुरुआत बतौर एक्ट्रेस की थी। आज उनके जन्मदिन पर हम आपको उनसे जुड़ी कुछ खास बातें बताते हैं। upasana singh ने साल 1986 में फिल्म बाबुल से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। upasana singh ने हिंदी के साथ पंजाबी, भोजपुरी और गुजराती भाषाओं में भी फिल्में की हैं। उन्होंने अब तक लगभग 75 फिल्मों में काम किया है। फिल्मों में अपनी खास जगह बनाने के बाद upasana ने टीवी का रुख लिया था और उन्हें वहां भी सफलता हाथ लगी है। अब्बा डब्बा जब्बा डायलॉग है फेमस। upasana singh की फिल्म जुदाई का एक डायलॉग बहुत फेमस हुआ था। लोग आज भी उन्हें अब्बा डब्बा जब्बा डायलॉग से जानते हैं। जब भी upasana singh की बात की जाती है तो ये डायलॉग सबसे पहले लिया जाता है। उन्होंने ऐतराज, बादल, हंगामा, जुड़वा 2 जैसी कई फिल्मों में काम किया है। इन फिल्मों में उनकी comedy को काफी पसंद किया गया था। सोनपरी में बनी थी विलेन। upasana singh ने बच्चों के फेवरेट शो सोनपरी में नेगेटिव किरदार निभाया था। वह शो में काली परी बन सभी को डराती नजर आती थी। इस शो ने उन्हें घर घर में अलग पहचान दिला दी। उन्होंने मायका, राजा की आएगी बारात, डाभा जंक्शन, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी जैसी कई सीरियल्स में काम किया है। इन सभी सीरियल्स में upasana की एक्टिंग को काफी पसंद किया गया। kapil sharma show से फिर जीता दिल। The kapil sharma show में pinky bua का किरदार एक बार फिर upasana singh को सुर्खियों में ले आया है। उन्हें इस किरदार ने फिर से घर घर में फेमस करा दिया। उनके बोलने के अंदाज और कॉमिक टाइमिंग को लोग बहुत पसंद करते हैं। टीवी एक्टर से की शादी। upasana singh ने टीवी एक्टर नीरज भारद्वाज से साल 2009 में शादी की थी। दोनों की मुलाकात शो ए दिल नादान के सेट पर हुई थी, जहां दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और दोनों शादी के बंधन में बंध गए। इस Khabar के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।